दोस्तों, आप अपने इंस्टाग्राम अकाउंट पर ईमेल आईडी को चेंज करना चाहते हैं, क्योंकि आपने जब अकाउंट क्रिएट किया था तब उस टाइम जैसे मान लो आपने कोई अलग ईमेल आईडी दी हो, लेकिन अगर आप आज की डेट में चाहते हैं कि मैं अपने इंस्टाग्राम अकाउंट पर वो ईमेल आईडी चेंज कर दूं, तो आप कैसे कर सकते हैं वो मैं आपको आज की वीडियो में बताने वाला हूँ। तो सिंपल सा तरीका है कि आप अपने ईमेल आईडी को कैसे चेंज कर सकते हैं, बिल्कुल लाइव प्रोसेस में आपको दिखाऊंगा मोबाइल स्क्रीन पर ले जाकर। तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं आपको बता दूं कि अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो ऐसी ही हेल्पफुल वीडियो पाने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, और अगर आपके मन में कोई भी सवाल है तो आप मुझसे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हैं या फिर इंस्टाग्राम पर भी मैसेज कर सकते हैं। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं और मोबाइल की स्क्रीन पर चलते हैं, वहीं पर मैं आपको दिखाऊंगा कि ईमेल आईडी कैसे चेंज करते हैं। तो यहाँ पर आपको सबसे पहले अपने मोबाइल में इंस्टाग्राम एप्लीकेशन को ओपन कर लेना है और जिस अकाउंट की ईमेल आईडी को चेंज करना चाहते हैं वहाँ पर उसी अकाउंट को लॉगिन करके रखना है, अगर आपके मल्टीपल अकाउंट है तो। और यहाँ पर आपको अपनी प्रोफाइल वाले आइकन पर क्लिक करना है और प्रोफाइल वाले आइकन पर क्लिक करने के बाद ऊपर कॉर्नर में थ्री लाइन्स मिलेगी, इस पर क्लिक करना है और इसके बाद आपको सेटिंग्स वाला ऑप्शन मिलेगा, ऊपर ही ऊपर सेटिंग्स में चले जाना है। इसके बाद आपको यहाँ पर बहुत सारे ऑप्शंस मिलेंगे देखने के लिए, इनमें आपको एक अकाउंट का ऑप्शन मिलेगा, अकाउंट पर क्लिक कर देना है। और अकाउंट पर क्लिक करने के बाद ऊपर ही ऊपर आपको एक ऑप्शन मिलेगा पर्सनल इन्फॉर्मेशन का, तो पर्सनल इन्फॉर्मेशन पर क्लिक किया। इसके बाद आपको यहाँ पर ईमेल आईडी चेंज करने का ऑप्शन आ जाएगा, ऊपर ही ऊपर ईमेल एड्रेस दिया हुआ है। यहाँ पर मैंने इसको कंफर्म नहीं किया, मतलब वेरीफाई नहीं किया, इसलिए मेरे यहाँ पर कंफर्म करने का ऑप्शन आ रहा है। आपका आ रहा होगा तो ठीक है, नहीं तो कोई बात नहीं, यहाँ पर आपको टैप करना है। इसके बाद जो भी ईमेल आईडी आपने यहाँ पर दी है इसको आपको कट कर देना है और जो ईमेल आईडी आप यहाँ पर रखना चाहते हैं उसको डाल देना है। मैं यहाँ पर डाल देता हूँ जो मैं ईमेल आईडी चेंज करना चाहता हूँ। तो ईमेल आईडी डालने के बाद आपको यहाँ पर पुरानी ईमेल आईडी पर भी नोटिफिकेशन जाएगा कि आपने ईमेल आईडी चेंज की है और नई पर भी वेरीफाई करने के लिए ऑप्शन आएगा। इसलिए आपको अगर कोई भी मिसयूज करता है आपके अकाउंट का, मतलब कोई भी ईमेल आईडी चेंज करने का ट्राई करता है, तो आपको पता चल जाएगा उस नोटिफिकेशन से। तो यहाँ पर आपको ईमेल आईडी डालने के बाद ऊपर कॉर्नर में टिक मार्क नजर आएगा, इस पर क्लिक कर देना है। और इस पर क्लिक करने के बाद आपके पास मेल आईडी पर एक कंफर्मेशन कोड आएगा, जो मैं आपको दिखा देता हूँ। मेरे पास मेल में एक कंफर्मेशन कोड आएगा, उस कोड को यहाँ पर डाल देना है। तो मैं अपना जीमेल ओपन करके दिखाता हूँ। तो यहाँ पर मैं आपको दिखाता हूँ कौन सा कोड आपको यहाँ पर मिलेगा देखने के लिए। तो यहाँ पर इंस्टाग्राम की तरफ से मेरे पास ये कोड आया है। तो जिस ईमेल आईडी को आप चेंज करना चाहते हैं उसी ही ईमेल आईडी पर आपके पास एक कोड आएगा, इस कोड को मैं यहाँ पर डाल देता हूँ। तो ये कोड मैं यहाँ पर डाल देता हूँ। कोड डालने के बाद आपको नेक्स्ट पर क्लिक कर देना है और नेक्स्ट पर क्लिक करते ही आपकी ईमेल आईडी यहाँ पर वेरीफाई भी हो गई है, अगर आपका कोड सही है तो, क्योंकि कोड आपको बिल्कुल देख कर डालना है। कोड डालने के बाद आपका अकाउंट यहाँ पर वेरीफाई कर लेगा ईमेल आईडी को। तो ईमेल कंफर्म का मैसेज आ गया है मेरे पास, तो मैं आपको दिखाता हूँ यहाँ पर ईमेल आईडी मेरी चेंज हो गई है। तो इस तरह से आप अपने अकाउंट पर ईमेल आईडी को चेंज कर सकते हैं, लेकिन आपको वेरीफाई करना बहुत इंपॉर्टेंट है। आपको वेरीफिकेशन के लिए वो कोड ज़रूर से ज़रूर डालना होगा। अगर किसी भी अकाउंट में वो जीमेल आईडी लॉगिन है तो वहाँ से भी आप अपने कोड को ले सकते हैं। तो जीमेल आईडी यहाँ से चेंज हो गई है। ईमेल आईडी चेंज करने के बाद आपको क्या है, पासवर्ड चेंज करना होगा जब कभी भी।
तो पासवर्ड चेंज करने के लिए भी आपको जो ईमेल आईडी आपने अकाउंट में ऐड की है उसी पर एक रीसेट लिंक जाएगा। कभी भी आप फॉरगॉट पासवर्ड करते हैं तो वो रीसेट लिंक ही आपके इस ईमेल आईडी पर जाएगा। इसलिए आप ईमेल आईडी कभी भी चेंज कर लें, आप चेंज करना चाहें तो उसको लॉगिन होना बहुत ज़रूरी है। रीसेट लिंक आने के बाद अपने पासवर्ड को भी चेंज कर सकते हैं। तो इसलिए बहुत इंपॉर्टेंट है इस मेल आईडी का। इसलिए ईमेल आईडी हमेशा लॉगिन करके रखें और जो लॉगिन हो उसी को यहाँ पर डालें, क्योंकि बाद में आप ढूंढते रह जाते हैं कि मैंने कौन सी ईमेल आईडी यहाँ पर डाली थी और बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम आती है आपको जब कोई भी आप चेंज करते हैं अपने इंस्टाग्राम अकाउंट में। तो इस तरह से आप अपने इंस्टाग्राम अकाउंट पर जीमेल आईडी को चेंज कर सकते हैं बिल्कुल सिंपल तरीके से। और उम्मीद करता हूँ आज की वीडियो आपको पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक करें और शेयर करें। चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।